Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार, आप सबका स्वागत है। Miss Call का जवाब देने पर इंटर की लड़की एक अधेड़ उम्र के व्यक्ति को हम उम्र समझकर दिल दे बैठी। ब्वॉयफ्रेंड सामने आया तो वे लड़की के पिता की उम्र का निकला। उम्रदराज प्रेमी को देख लड़की ने शादी से इनकार कर दिया। इसके बाद प्रेमी ने लड़की को किडनैप करने की कोशिश की। भागलपुर स्टेशन पर शुक्रवार को जी आर पी ने लड़की को बचा लिया और प्रेमी को SSP मनोज कुमार के हवाले कर दिया। पकड़े गए प्रेमी का नाम संदीप कुमार है, जो खुद को मोकामा का रहने वाला बताता है। उसकी उम्र करीब बयालीस साल है। SSP ने केस दर्ज कर कार्यवाही का निर्देश दिया। यहां की रहने वाली और इंटर School की फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट ने बताया कि एक दिसंबर को रात में कई बार एक नंबर से Miss Call आया। जवाब देने पर एक व्यक्ति ने खुद को अनजान बताकर अपने झांसे में ले लिया। लड़की फोन पर बातों के दौरान ही कथित युवक को दिल दे बैठी। दोनों में सात दिनों तक फोन पर खूब बात हुई। इस दौरान कथित युवक ने फोन पर ही लड़की से शादी का प्रस्ताव रख दिया। लड़की तो पहले पीछे हट गई, कहने लगी बिना देख कैसे शादी करूंगी। इस पर प्रेमी ने कहा कि उसकी उम्र मात्र बीस साल है और देखने में भी ठीक ठाक है, बाकी आवाज तो फोन पर सुनाई ही दे रही है। प्रेमी ने लड़की से फोन पर कहा कि अगर शादी से इनकार करोगी तो मैं जहर खाकर सुसाइड कर लूंगा। इमोशनली ब्लैकमेलिंग के कारण लड़की उसके गिरफ्त में आ गई और शादी के लिए हाँ भी भर दी। गुरुवार रात को प्रेमी ने लड़की को फोन कर कहा कि वे उससे मिलने आ रहा है। शुक्रवार सुबह में लड़की घर से फैमिली को कहकर निकली कि वह ट्यूशन पढ़ने जा रही है। इसके बाद प्रेमी से मिलने स्टेशन आ गई। पिता के उम्र के प्रेमी को देख लड़की ने शादी से इनकार कर दिया। इस पर प्रेमी उसे जबरन ट्रेन में बैठा लिया और मोकामा ले जाने लगा। लड़की को जान मारने की धमकी दी गई। इसी दौरान लड़की टॉयलेट जाने के बहाने अपनी बहन को फोन कर दिया। वापस लौटी तो प्रेमी को शक हो गया और मोबाइल छीन कर तोड़ भी दिया। भागलपुर स्टेशन गाड़ी पहुंची तो police को देख लड़की चिल्लाने लगी। इसके बाद प्रेमी को रेल police ने पकड़ लिया और लड़की फैमिली को मामले की जानकारी दी। रेल police लड़की और उसके प्रेमी को लेकर सीधे SSP ऑफिस पहुंची, जहां दोनों को उनके हवाले कर दिया। उम्र और सूरत छिपाने के लिए कथित प्रेमी ने अपने व्हाट्सएप पर डी पी भी नहीं लगाई थी। डी पी के कारण लड़की आसानी से प्रेमी का चेहरा और उम्र देख लेती। संदीप ने बताया कि उसने डी पी में मंदिर की फोटो लगाई है। फेसबुक पर भी अपने असली तस्वीर नहीं डाली है।